हेलो फ्रेंड्स, नमस्कार। स्वागत है आपके अपने चैनल AG Investment में। मैंने आप लोगों को अप्रैल शुरुआत से पहले मैंने बोला कि इस महीने हमारा इन्वेस्टमेंट स्मार्ट तरीके से होना चाहिए और उसका तरीका बताया था blast ship, short blast ship के थ्रू हमारा इन्वेस्टमेंट होना चाहिए। और बहुत फ्रेंड्स ने उसको किया, कोशिश भी किया, आप लोगों ने बताया भी कि हमने स्टार्ट किया, वेरी गुड। और एक अच्छा तरीका था। मैंने दो ऑप्शन बताए थे short blast SIP के लिए। पहला था केवल अप्रैल अप्रैल में इन्वेस्टमेंट करना है और दूसरा था अप्रैल से लेकर मई जून जुलाई तक आपको इन्वेस्टमेंट करना है, यानी 4 महीने में इन्वेस्टमेंट करना है। तो चलिए मैं एक एग्जांपल के साथ दिखाता हूँ। जो फर्स्ट मंथ जिसका इन्वेस्टमेंट स्ट्रेटजी था, अगर उसने किया हो तो कैसे किया हो। मैंने भी एक अपने फ्रेंड्स का इन्वेस्टमेंट किया है अपने पोर्टल के थ्रू और मैं इस पोर्टल पे आपको उनकी फोलियो दिखाने की मेरे पास परमिशन है, इसलिए मैं उनके फोलियो को आपको दिखा रहा हूँ। सो चलिए मैं इस फोलियो में आ जाता हूँ और जो मैंने इन्वेस्टमेंट किया है, देखिए इनका एक इन्वेस्टमेंट टारगेट था कि मुझे 50,000 रुपये इन्वेस्ट करना है और 5 साल के लिए इन्वेस्ट करना है। सो मैंने यहाँ पर इनका इन्वेस्टमेंट कर दिया। कब किया, कैसे किया, वो सारा मैं आपको दिखाता हूँ। मैंने जो फोलियो उनका डिज़ाइन किया है वो कैसे डिज़ाइन किया है। अब आप देख सकते हैं यहाँ पर मैंने इनका एक रखा एक्सेस ब्लू चिप। इसके पहले मैंने आप लोगों को वीडियो में क्लियर बताया हुआ है कि कहाँ कहाँ पर कैसे इन्वेस्टमेंट करना है। अगर आपने उस वीडियो को नहीं देखा है तो रिक्वेस्ट करूँगा दोबारा जाकर मेरे short blast SIP SIP जो प्लान दिया था उसको देखिए, वॉच कीजिए। अभी भी आपका अप्रैल मंथ ख़त्म होने वाला है, आज 23 अप्रैल है, तो 4-5 दिन बचे हुए, ये मंथ ख़त्म है। लेकिन अब आपका दूसरा प्लानिंग होना चाहिए जो मई जून जुलाई की जो है, यानी फर्स्ट जो प्लानिंग था आपने अगर कर लिया तो बहुत अच्छा है, नहीं किया तो सेकंड प्लानिंग पे आपको काम करना चाहिए और उस पर आपको ध्यान देना चाहिए, क्योंकि ये आपके लिए बहुत एक स्ट्रेटेजिक बहुत अच्छा टाइम है। तो मैंने इनके लिए प्लान किया क्योंकि पहला टारगेट था इनको 50,000 रुपये इन्वेस्ट करना है, राइट, और इनके पास 4-5 साल का टाइम है। ये short blast SIP में हमने स्टार्ट कर दिया। अब आप देख सकते हैं यहाँ पर मैंने इनके लिए चूज़ किया Axis blue chip, Motilal Oswal Nasdaq 100 और स्मॉल कैप SBI। यहाँ पर तीनों चीज़ें आप देख सकते हैं। यहाँ पर मैंने यहाँ पर लार्ज कैप लिया है, यहाँ पर मैंने फॉरेन इन्वेस्टमेंट लिया है। जो फॉरेन इन्वेस्टमेंट के लिए मैंने आपका S&P 500 का एक वीडियो बनाया है जो अभी NFO चल रहा है, मेरे ख्याल से आज उसका लास्ट था तो वो ख़त्म हो गया होगा, 29 को एक्टिव हो जाएगा, आपके पास फोलियो पे NAV आ जाएगा। और दूसरा था SBI small cap. Nasdaq बहुत अच्छा है अगर आपकी फॉरेन इन्वेस्टमेंट में फॉरेन की कंपनीज में इन्वेस्टमेंट चाहते हैं जो बहुत अच्छे अच्छे कंपनीज हैं उसके लिए। तो हम इसको देख लेते हैं मैंने कैसे किया। अब इनके फोलियो को हम देखते हैं। जैसे एक्सिस ब्लू चिप में मैंने जो आपको प्लानिंग किया था कि आपको हर इस वीक में जो गिरावट हो रहा है उस गिरावट पे आपको परचेज करना है। अब देखिए यहाँ पर पहला मैंने 3 अप्रैल को परचेज किया था 5000, उसी तरह से 8 अप्रैल को 5000, 15 अप्रैल को 5000, 21 अप्रैल को 5000, ये आपके परचेज हो गए, यानी हमारा यहाँ पर 20,000 का परचेज हो गया। उसी तरह से अगर हम मोतीलाल ओसवाल नैस्डैक 100 की बात करें, ये सारे डिटेल्स ऑलरेडी आपके जब भी मेरे आप साइट पे जाएं तो यहाँ पर आप जाकर म्यूचुअल फंड्स में यहाँ पर जो फेवरेट फंड्स है या फिर टॉप इंडस्ट्रीज टॉप फंड्स है यहाँ पर सेलेक्ट करेंगे, उसकी डिटेल्स आपको पूरा दिखाएगा। ठीक है, यहाँ पर आप देखिए इनका भी वही 3, 8, 15, उसी तरह से मैंने SBI small cap इसका भी इन्वेस्टमेंट उसी के अकॉर्डिंग कर दिया। अब मैंने क्या किया था, 5000 किस में लगाया, ब्लू चिप। उसी तरह से 5000 का हमने नैस्डैक लिया और 2000 का स्मॉल कैप लिया। तो ये अगर आप मिलाएं तो लास्ट में 48,000 होता है, 5, 5 और 2। तो लेकिन अगर यहाँ पर देखिए मैंने 21 का, क्योंकि यहाँ पर 2000 मेरे को बच रहा था तो इसलिए स्मॉल कैप में मैंने दोनों ऐड कर दिया। इस टाइप से हमारा पूरा का पूरा इन्वेस्टमेंट जो क्लाइंट का था 50,000 का इन्वेस्टमेंट हो गया। अब चाहे इनके लिए मार्केट नीचे जाए या मार्केट ऊपर जाए, इनको अब इसमें कुछ भी नहीं करना। अब देखिए 50,000 का इन्वेस्टमेंट आज थोड़ा सा मार्केट बढ़ा है ऊपर, इसलिए आज इनकी वैल्यू है 52,000 रुपये, जो आपके पास दिख रहा है 52,188 रुपये आज की वैल्यू। ये XIR क्योंकि अभी इन्वेस्टमेंट हुआ है तो कोई फ़ायदा नहीं है देखने का। अब इसमें आप अगर देखें तो फोलियो में हमने ब्लू चिप यानी लार्ज कैप को 40% के पास रखा है, उसी तरह से 40% के पास हमने इंटरनेशनल कंपनीज को रखे हैं और 20% हमने स्मॉल कैप रखा है। जो मैंने आप लोगों को पहले वीडियो से बोलते आ रहा हूँ कि हमारा लार्ज कैप का फोलियो 60% होना चाहिए। यहाँ पर मैंने इनकी भी आज की स्ट्रेटजी में मार्केट गिरे होने की स्ट्रेटजी में मैंने इनका 80% लार्ज कैप रखा है, यानी मोतीलाल जो ओसवाल 100 है ये भी लार्ज कैप की कंपनीज को चूज करता है, तो 80% हमने यहाँ पर लार्ज कैप रखा है और 20% स्मॉल कैप रखा है। ये इनकी स्ट्रेटजी है और इस तरह से इनकी इन्वेस्टमेंट हुआ है और ये फोलियो क्रिएट हो गया है फॉर लॉन्ग टर्म। इस फोलियो में ये सारी मैंने पहले दिखाया हुआ है कब कब आपका इन्वेस्टमेंट हो, जैसे फर्स्ट थर्ड को इन्वेस्टमेंट हुआ था, फिर 20 ये आप 8th को इन्वेस्टमेंट हुआ है, फिर आप यहाँ पर देख सकते हैं 13 या 15 को इन्वेस्टमेंट हुआ है, फिर आप ये 24, यानी ये 4 वीक में 4 बार इन्वेस्टमेंट हुआ और ये फोलियो कंप्लीट रिटर्न के लिए तैयार है। और मैं आप लोगों को मिलूंगा इस फोलियो के साथ नेक्स्ट 5 इयर्स के बाद, 4 ईयर के बाद, ताकि आप इसको देख पाएँ कि इसमें क्या है और कैसे है। यहाँ पर सारे ऑप्शंस दिए हुए हैं, क्लाइंट की कोई सिप है, ट्रांजेक्शन्स करना है, रिडीम करना है, स्विच करना है, सारे ऑप्शंस है। क्लाइंट यहाँ से भी एड ऑन रिलेशंस कर सकते हैं। इनका फोलियो का क्या लॉस एंड प्रॉफिट है वो सब वेबसाइट से देख सकते हैं। क्लाइंट को अपना यूजर आईडी पासवर्ड दिया हुआ है, अपने मोबाइल पर भी एक्सेस कर सकते हैं, मोबाइल से भी इन चीज़ों को कर सकते हैं। यहाँ पर आप देख सकते हैं कि आज के डेट में क्या लॉस है और क्या प्रॉफिट है उनके फोलियो का, उस तरह से ट्रांजेक्शन्स कब कब हुआ है, ये सारी चीज़ें अवेलेबल है। तो मेरा आज का सिर्फ ये था कि मैंने अपना ये फोलियो अपने क्लाइंट के लिए जो बनाया था, एक 50,000 के इन्वेस्टमेंट के लिए बनाया था और उस इन्वेस्टमेंट में मैंने 80% इस समय भी लार्ज कैप के फंड्स चूज़ किए हैं, जिसमें डिस्ट्रीब्यूट किया है 40% international market, 40% Indian market and 20% small cap as usual 50,000 का। अगर आपने 1 लाख लगाना है, 2 लाख लगाना है, 5 लाख लगाना है, इस टाइप से आप डिस्ट्रीब्यूट कर सकते हैं और अपने फोलियो को बेहतरीन बना सकते हैं। सो अगर आपने ये नहीं किया है तो आपके पास दूसरा मौका है, 4 मंथ ऑप्शंस। फर्स्ट अब ख़त्म हो चुका है अप्रैल, अब आपको 4 मंथ्स का ऑप्शन बच रहा है मई जून जुलाई, तो उसमें आप इन्वेस्टमेंट कीजिए, स्ट्रेटजी बनाइए, जब भी मार्केट आपका डिप जाए इन्वेस्ट कीजिए और इस टाइप से आप अपने फोलियो को क्रिएट करके छोड़ दीजिए। ये आपके लिए बहुत फ़ायदेमंद है। ये short blast SIP आपके लिए, आप कहेंगे कि 5 साल बाद कहेंगे कि ये मैंने बहुत अच्छा डिसीजन लिया है और ये बहुत अच्छा रिटर्न्स देगा। अगर आपको इसमें कोई क्वेरीज है तो आप मेरे यूट्यूब में कमेंट्स कर सकते हैं, लिख सकते हैं, मैं पूरी कोशिश करता हूँ आपको जवाब देने के लिए और उसको सॉल्व करने के लिए। अगर आपको मेरे वीडियोज़ अच्छे लगते हैं, रिक्वेस्ट करूँगा लाइक, सब्सक्राइब और शेयर करना बिल्कुल ना भूलें। Thanks a lot, keep watching.